And welcome back to my channel Biopost. तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं मोड्स ऑफ Commitment. हमने जैसे हमारे पिछले वीडियो में देखा था Stages of Commitment के कितने स्टेजेस होते हैं Commitment के। हमने दो स्टेजेस डिस्कस कर दिए थे, एक था स्पेसिफिकेशन और दूसरा था डिटर्मिनेशन। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप जाके वो देखिए कि कितने स्टेजेस होते हैं Commitment पे। बाद में ये वीडियो देखें, मैं उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी ताकि आप वहाँ वो वीडियो जाके देख सकें। So let's start with modes of Commitment. कितने मोड्स होते हैं Commitment के, या फिर आप इसे ये भी कह सकते हैं कि how many modes of specification, कितने स्पेसिफिकेशन के मोड्स होते हैं। There are alternative name, एक होता है मोड्स ऑफ Commitment और दूसरा होता है मोड्स ऑफ स्पेसिफिकेशन। सो कितने मोड्स ऑफ स्पेसिफिकेशन होते हैं? So basically there are three modes of specification. First is autonomous specification. अब ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन मतलब क्या कि ये जो स्पेसिफिकेशन होता है ये बेसिकली इनवर्टिब्रेट्स जो होते हैं, इनवर्टिब्रेट्स जो होते हैं उनमें ज़्यादातर ये ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन दिखाई देता है। वो ये स्पेसिफिकेशन पजेस करते हैं कौन? इनवर्टिब्रेट्स। तो बेसिकली जो इनवर्टिब्रेट्स होते हैं उन, उनमें ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन होता है। और इनमें जो डेवलपमेंट होती है वो डेवलपमेंट कैसी होती है? वो डेवलपमेंट होती है मोज़ाइक डेवलपमेंट, या फिर हम कह सकते हैं कि determine development, determine development, mosaic या फिर आप कह सकते हो डिटरमाइन डेवलपमेंट इनवर्टिब्रेट्स में होती है। हम, हम सिर्फ इस वीडियो में ओवरलुक कर लेंगे कि कितने मोड्स ऑफ स्पेसिफिकेशन होते हैं। आने वाले वीडियो में हम इन डिटेल एक एक स्पेसिफिकेशन लेंगे और एक एक स्पेसिफिकेशन इन डिटेल डिस्कस करेंगे। आज का वीडियो बस ओवरलुक है कि कितने मोड्स ऑफ स्पेसिफिकेशन होते हैं और उनमें क्या-क्या होता है। और आने वाली वीडियो में हम देखेंगे कि ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन इन डिटेल और जो भी दो स्पेसिफिकेशन है वो इन डिटेल हम डिस्कस कर लेंगे। सो बेसिकली हमने क्या देखा कि ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन इनवर्टिब्रेट्स में होता है और इनवर्टिब्रेट्स में डेवलपमेंट कैसा होता है, मोज़ाइक और डिटरमाइन। अब जो ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन के जो सेल्स होते हैं वो बेसिकली अगर हमने इन सेल्स को किसी अदर एम्ब्रियो के अगर किसी अदर रीजन में डाल दे, एम्ब्रियो के अगर किसी अदर रीजन में डाल दे तो ये उनका फेट चेंज नहीं करता। ये उनका फेट क्या नहीं करता, उनका फेट चेंज नहीं करता, खुद का ही फेट रखता है अगर आप इसे किसी भी रीजन में डाल दें तो। इसीलिए इसे हम क्या कहते हैं, ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन। खुद का ही, ऑटोनॉमस मतलब खुद का ही। तो आ, सो ये सेल्स कैसे होते हैं कि उनका फेट जो होता है वो उनका फेट चेंज नहीं करते, इरिवर्सिबल होता है उनका फेट।
किसी भी रीजन में अगर उन्हें डाल दे तो। सो, ये था ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन। जो सेकेंड मोड ऑफ स्पेसिफिकेशन है वो है कंडीशनल स्पेसिफिकेशन। अब ये जो कंडीशनल स्पेसिफिकेशन है ये हमें कहाँ पे ज़्यादातर देखने को मिलता है? सो बेसिकली ये मिलता है वर्टिब्रेट्स में, वर्टिब्रेट्स में या फिर किस फ्यू इनवर्टिब्रेट्स में, फ्यू इनवर्टिब्रेट्स में भी कंडीशनल स्पेसिफिकेशन हम देखने को मिलता है। अब जो ये कंडीशनल स्पेसिफिकेशन है ये किस डेवलपमेंट को, किस डेवलपमेंट को दिखाता है? बेसिकली जो वर्टिब्रेट्स और इन फ्यू इनवर्टिब्रेट्स में कंडीशनल स्पेसिफिकेशन होता है, इसमें कैसी डेवलपमेंट होती है? सो बेसिकली कंडीशनल स्पेसिफिकेशन में रेगुलेटिव डेवलपमेंट देखने को मिलता है। कैसी डेवलपमेंट? रेगुलेटिव डेवलपमेंट देखने को मिलती है। अब कंडीशनल स्पेसिफिकेशन में क्या होता है, अगर हमने कोई कंडीशनल स्पेसिफिकेशन की सेल ले ली और इस सेल को हमने अगर किसी रीजन में ट्रांसप्लांटेशन करवा दिया, फॉर एग्जांपल इस रीजन, एम्ब्रियो की इस रीजन में अगर हमने ट्रांसप्लांटेशन कर दिया तो ये अपना फेट चेंज कर सकते हैं, अपना फेट चेंज कर सकते हैं। रिवर्सिबल होता है इनका फेट। कैसा होता है? रिवर्सिबल होता है इनका फेट। हमने जैसे देखा ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन में जो सेल्स होते हैं उनका फेट वो उनका फेट वो कभी चेंज नहीं करते, उनका फेट कैसा होता है? डिटरमाइन होता है। लेकिन कंडीशनल स्पेसिफिकेशन के जो सेल्स प्रेजेंट होते हैं वो अपना फेट चेंज भी कर सकते हैं, रिवर्सिबल कर सकते हैं। और कंडीशनल स्पेसिफिकेशन में डेवलपमेंट कैसी होती है? रेगुलेटिव डेवलपमेंट। और ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन में डेवलपमेंट कैसी होती है? मोज़ाइक या फिर डिटरमाइंड डेवलपमेंट। अब जो थर्ड मोड ऑफ स्पेसिफिकेशन है, the last mode of specification which is nothing but the syncytial specification. अब सिंसाइटल स्पेसिफिकेशन हमें कहाँ देखने को मिलती है? सो बेसिकली सिंसाइटल जो स्पेसिफिकेशन है वो हमें देखने को मिलती है इंसेक्ट्स में। बेसिकली ये स्पेसिफिकेशन मोस्टली इंसेक्ट्स में ही प्रेजेंट होती है और इंसेक्ट में ही हमें देखने को मिलती है। अब सिंसाइटल स्पेसिफिकेशन में हमें मोस्टली दोनों ही स्पेसिफिकेशन जो हमने डिस्कस किए ऑटोनॉमस ऑफ कंडीशनल, उन वो दोनों ही स्पेसिफिकेशन सिंसाइटल में हमें देखने को मिलता है। अब वो कैसे क्या वो हम इन डिटेल हाँ अलग वीडियो में देखेंगे। जो सिंसाइटल स्पेसिफिकेशन का वीडियो रहेगा स्पेसिफिक, उस वीडियो में हम इन डिटेल सिंसाइटल स्पेसिफिकेशन क्या है, कंडीशनल स्पेसिफिकेशन क्या है और ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन क्या है, तीनों स्पेसिफिकेशन इन डिटेल हम एक एक करके एक एक वीडियो में देखते जाएंगे। सो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि कितने मोड्स ऑफ Commitment होते हैं और उन कम, और उन Commitment या फिर स्पेसिफिकेशन जो मोड्स ऑफ स्पेसिफिकेशन है उनका ओवरलुक हमने जैसे देख लिया, वो ओवरलुक आपको समझ में आ गया होगा। अब हम आगे की वीडियो में इन डिटेल तीनों स्पेसिफिकेशन देख लेंगे। So thank you.